नमस्कार दोस्तों, welcome to one day exam class. देखिए, अगर आप रेलवे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस समय आप लगातार पिछले साल के पेपरों को लगा सकते हैं और नए नए प्रश्नों को तैयार कर सकते हैं। हमने भी आपको ढेर सारे पिछले साल के पेपर कराए हुए हैं। अब आपके लिए रेलवे RPF SI के 50-50 महत्वपूर्ण G.K के पिछले साल के पेपरों की सीरीज को स्टार्ट किया हुआ है। ये हमारा सातवां वीडियो है। इसी प्रकार के हमने आपको छह वीडियो दे चुके हैं, आप लोग प्ले लिस्ट में जाकर के वहां पर से देख सकते हैं। ये जितने भी आपको क्वेश्चन कराए जा रहा हूँ वो आपके आने वाले एग्जाम के लिए very very most important question है, क्योंकि रेलवे अपने आने वाले एग्जाम में पिछले एग्जाम से क्वेश्चन अवश्य पूछने का प्रयास करता है। देखिए, बहुत से मित्र हमारे चैनल के माध्यम से नए आते हैं, जिन्हें हमारी नई नई वीडियोज नहीं मिल पाती हैं, वो क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आपको लाल रंग का सब्सक्राइब दिख रहा होगा, इसको दबाकर लाल से काला कर दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे, जानकारी अच्छा लगे, तभी आप लोग वीडियो को लाइक कीजिएगा। चलिए हम लोग सीरीज को स्टार्ट कर कि हमने आपको बताया था कि इस सीरीज में जो है उत्तर लगे हुए हैं, इसलिए आप ट्राई नहीं कर पाएंगे, लेकिन आप इन्हें तैयार अवश्य कर सकते हैं। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको क्वेश्चन कराए जा रहे हैं। पहला क्वेश्चन है, मांड कहाँ की लोक नृत्य शैली है? सही ऑप्शन है राजस्थान। राजस्थान की और भी लोक नृत्य शैलियां आपके एग्जाम में पूछी जाती हैं, जैसे कि पहली तो मांड हो गई, दूसरी झूमर आपके एग्जाम में पूछी जाती है। झूमर होती है, तेरा ताली है, कठपुतली नृत्य है और कालबेलिया नृत्य। ये सभी राजस्थान के फेमस लोक नृत्य शैली हैं और आपके एग्जाम में बार बार पूछी गई हैं। महाराष्ट्र की बात करेंगे तो इंपॉर्टेंट की बात करेंगे तो लावड़ी और तमाशा, ये दो लोक नृत्य शैली आपके एग्जाम में काफी पूछी जाती है। गुजरात की बात करेंगे तो गरबा और डांडिया पूछी जाती है आपके एग्जाम में, और पंजाब की बात करते हैं तो भांगड़ा और गिद्धा, ये सभी आपके एग्जाम में पूछी जाती हैं। तो एक प्रश्न से आपको सभी प्रश्नों को तैयार करते हुए चलना है। वीडियो आपको अच्छा लगे तभी आप लोग वीडियो को लाइक अवश्य कीजिएगा। दूसरा प्रश्न हमारा, भारत के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? देखिए, उच्च न्यायालय की बात की गई है, मतलब हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश की जो नियुक्ति करेगा वो राष्ट्रपति ही करता है। भारत के मुख्य न्यायाधीश की भी नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति ही करता है। राज्यपाल की भी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है और प्रधानमंत्री की भी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। तो ये भी आप लोग तैयार करिएगा। तीसरा प्रश्न है, आंद्रे अगाजी का उपनाम क्या है? आंद्रे अगाजी एक महान टेनिस खिलाड़ी हैं और इनका जन्म अमेरिका के लॉस वेगास शहर में हुआ था, तो उसी के नाम से इनका नाम पड़ गया है, दी लॉस वेगास किड के नाम से भी इन्हें जाना जाता है। और भी इनका एक उपनाम है Dennis the Menace, Dennis the Menace इनका उपनाम है और दी लास वेगास किड भी इनका आंद्रे अगाजी का उपनाम है। दोनों को आप लोग याद करके चलिएगा। देखिए, चौथा प्रश्न है, तारापुर नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र कहां पर स्थापित किया गया है? नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र भी इसे कहते हैं और परमाणु ऊर्जा संयंत्र भी कहते हैं। परमाणु ऊर्जा के माध्यम से विद्युत पैदा करना, तो महाराष्ट्र के तारापुर में 1972 में अमेरिका के सहयोग से पहला नाभिकीय संयंत्र लगाया गया था। कहां पर? महाराष्ट्र के तारापुर में। तो आप लोग सिर्फ तारापुर को याद करके मत बैठ जाइएगा, आपके एग्जाम में और भी ढेर सारे नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र पूछे जाते हैं। मैं आपको क्रम से इसी वाले प्रश्न में बता देता हूं, आप लोग एक बार अपने ध्यान में अवश्य कर लीजिएगा। देखिए, आपके एग्जाम में पूछा जाता है रावत भाटा नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र ये कहाँ पर है? ये राजस्थान में पड़ता है। रावत भाटा राजस्थान में उन्नीस सौ बहत्तर में कनाडा के सहयोग से बनाया गया था। कुडनकुलम नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र ये तमिलनाडु में स्थापित किया गया है। कैगा आपके एग्जाम में काफी बार पूछा गया है। कैगा परमाणु ऊर्जा संयंत्र ये कर्नाटक में स्थापित किया गया है। यूपी के बुलंदशहर में नरौरा परमाणु ऊर्जा संयंत्र लगाया गया है। इसके बाद तमिलनाडु में कलपक्कम परमाणु ऊर्जा संयंत्र लगाया गया है। गुजरात में एक लगाया गया काकरा पार, गुजरात के सूरत में लगाया गया काकरा पार परमाणु ऊर्जा संयंत्र। इतने ही आपके एग्जाम में घूम घुमाकर पूछे जाते हैं, तो इसी वाले प्रश्न से आप लोग एक बार ध्यान में अवश्य कर लीजिएगा। एक बार फिर से रिपीट कर देता हूं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसलिए फोकस कर रहे हैं। तारापुर कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। रावत भाटा है राजस्थान में। कुडनकुलम तमिलनाडु में। कैगा है कर्नाटक में। बुलंदशहर यूपी में है नरौरा। कलपक्कम है तमिलनाडु में और काकरापार है गुजरात के सूरत में। तो इतने आपके परमाणु ऊर्जा संयंत्र अगर आप याद कर लेते हैं तो आप आने वाले एग्जाम में सभी को सही करके आएंगे। कि नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्च से निम्न शीर्षों की ओर बहने वाली महासागरीय धारा को क्या कहा जाता है? उच्च से निम्न सिरों की ओर आ रही है, मतलब कि ध्रुवों से विषुवत रेखा की ओर आएगी तो वह कैसी जलधारा होगी? ध्रुवों में क्या होता है, बर्फ जमी होती है और वहां से जो धारा चलेगी वो ठंडी जलधारा होगी, इसलिए सही ऑप्शन क्या दिए गए, शीतल जलधारा। ठीक है, उच्च से निम्न में आएगी तो शीतल जलधारा होगी, मतलब कि ध्रुवों से विषुवत रेखा की ओर आ रही है और विषुवत रेखा में सूर्य की किरणें लगातार पड़ती हैं तो यहाँ का जो क्षेत्र होता है गर्म होता है, और अगर निम्न से उच्च की ओर आ जाएगी या फिर विषुवत रेखा से ध्रुव की ओर जाएगी तो कैसी जलधारा होगी, गर्म जलधारा होगी। आप ठंडी और गर्म जलधाराएं पढ़ेंगे तो आपको इसी प्रकार से बताई जाएंगी। तो चलिए एक प्रश्न मैं आपके लिए छोड़े जा रहा हूं यहाँ पर, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा कनारी की जो जलधारा है, कनारी की जलधारा ये कैसी जलधारा है, ठंडी है कि गर्म? आप लोग कमेंट बॉक्स में बताने का प्रयास कीजिएगा, आपके एग्जाम में पूछी गई जलधारा है। छठवां क्वेश्चन है, इंडियम तत्व की परमाणु संख्या कितनी है? कुछ याद आ रहा है इंडियम तत्व कहां पर पड़ता है? हमने आपको तीसरा वर्ग जब याद कराया था, जब आपको साइंस स्पेशल की ढेर सारी वीडियो जब हमने आपको कराई थी, तो वहां पर आपको पड़ता होगा बैगन, आलू, गाजर, इन थैला। हमने एक ट्रिक आपको बताई थी। तो ये इन आप देख रहे हैं ना, I N, ये इंडियम तत्व है जो कि तीसरे वर्ग में आता है, ठीक है, एल्युमिनियम वाले वर्ग में आता है इंडियम, और इसका होता है इंडियम उनचास होता है इसका परमाणु क्रमांक। तो यहां पर से आप लोग याद कर लीजिएगा इसे, पहला ऑप्शन सही है। सातवां नंबर क्वेश्चन है, बटरफ्लाई स्ट्रोक किस खेल से संबंधित है?
बटरफ्लाई स्ट्रोक या फिर फ्रंट काल या फिर ब्रेस्ट स्ट्रोक, बैक स्ट्रोक, ये सभी आपके तैराकी खेल से संबंधित है। कौन कौन से स्ट्रोक है फिर से याद कर लीजिएगा, butterfly stroke, breast stroke, back stroke और फ्रंट काल, ये सभी आपके एग्जाम में पूछे गए हैं और तैराकी से संबंधित हैं। सही ऑप्शन है लास्ट वाला। आठवां नंबर क्वेश्चन है, त्वरण ज्ञात करने का सूत्र क्या है? अगर आपको एक्सेलरेशन ज्ञात करना है ए बराबर, तो क्या कहते हैं आप? डेल्टा वी बाई टी कहते हैं। वेग परिवर्तन की दर जो होती है वो त्वरण कहलाती है। सही ऑप्शन होगा लास्ट वाला, ठीक है, वेग परिवर्तन की दर त्वरण कहलाती है, लास्ट वाला ऑप्शन होगा। नौवां नंबर क्वेश्चन है, एसिटिक अम्ल का आईयूपीएसी नाम आपको बताना है। एसिटिक अम्ल, इसका फार्मूला भी आपको याद रखना है, C S three C double O H, carboxylic group का होता है और सही फार्मूला इसका जो आईयूपीएसी नाम है एथेनोइक अम्ल होता है। एथेनोइक क्यों लिखा गया है? क्योंकि इसमें दो सी लगे हैं, मेथ के बाद एथ आता है तो एथ ही होगा, दो सी लगे हैं तो एक होगा, तीन सी अगर होते हैं तो ये प्रोप में जाता और चार सी होते हैं तो ये ब्यूट में जाता। इस प्रकार से आपको अगर नहीं भी याद है नाम तो आप थोड़ी सी कल्पना करके इसे सही भी कर सकते हैं। देखिए दसवां क्वेश्चन है, nitrous oxide H N O two का आयनीकरण नियतांक कितना होता है? अगर आयनीकरण नियतांक के निकालने की बात करेंगे तो इसकी काफ़ी लंबी प्रोसेस है, अगर आपको यहाँ पर बताई जाएगी तो आप समझ नहीं पाएंगे। आप सीधी तरह से इसे याद ही कर सकते हैं। दो तीन एग्जाम में डायरेक्ट इसे पूछा गया आपको, तो चार दशमलव पाँच मल्टीप्लाई दस की पावर चार माइनस में जो घात होती है इसका आयनीकरण नियतांक होता है नाइट्रस ऑक्साइड एच एन ओ टू का, ठीक है। याद हो जाए तो याद कर लीजिएगा, वैसे थोड़ा टफ लेवल क्वेश्चन हो गया है, अगर निकालने का प्रयास करें तो काफ़ी लंबा मेथड होगा, इसलिए आपको इसे याद ही करना पड़ेगा। 4.5 मल्टीप्लाई दस की पावर माइनस चार नाइट्रस ऑक्साइड का आयनीकरण नियतांक होता है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, शीर्ष ग्रंथि का किसका स्रावण करती है? शीर्ष ग्रंथि मतलब पीनियल ग्रंथि जो होती है किसका स्रावण करती है? ये कहाँ पर होती है? मस्तिष्क में होती है। इसे तीसरी आइज भी कहते हैं, थर्ड आइज भी इस ग्रंथि को कहते हैं। और कौन सा हार्मोन स्रावित करती है? मेलाटोनिन हार्मोन्स का स्रावण करती है। कहाँ पर होती है? मस्तिष्क में होती है। बारह नंबर क्वेश्चन है, स्विट्जरलैंड की मुद्रा का नाम आपको बताना है। स्विट्जरलैंड की मुद्रा है स्विस फ्रैंक, ठीक है, स्विट्जरलैंड की मुद्रा है स्विस फ्रैंक। और राजधानी क्या है स्विट्जरलैंड की? बर्न होती है राजधानी, तो राजधानी भी आप लोग याद करिएगा। देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन है, झारखंड की राजधानी क्या है?
झारखंड की राजधानी कहाँ पर है? रांची में। अब राजधानी के बारे में चर्चा की गई है तो कुछ और चर्चा कर लेते हैं। इस समय काफ़ी राजधानी के बारे में आपसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं। जैसे कि आपको मालूम है छत्तीसगढ़ की राजधानी चेंज हो चुकी है, पहले रायपुर थी, अभी क्या हो चुकी है? नवा रायपुर अटल नगर हो गई है। अटल नगर जोड़ दिया गया है। नवा रायपुर अटल नगर जो राजधानी है वो किसकी हो गई है? छत्तीसगढ़ की राजधानी हो गई है। और आपके एग्जाम में पूछ सकता है, जो भी नए क्वेश्चन होंगे आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। चलिए कमेंट बॉक्स में आप लोग उत्तर देने का प्रयास कीजिएगा कि लद्दाख की राजधानी क्या बनाई गई है। ठीक है, लद्दाख एक केंद्र शासित प्रदेश हो चुका है, तो लद्दाख की राजधानी आप लोग कमेंट बॉक्स में बताने का प्रयास कीजिएगा। दो क्वेश्चन मैंने आपसे पूछते हैं, कनारी कैसी जलधारा है और लद्दाख की राजधानी। आप लोग एक्टिव रहिएगा, नहीं आए करिए तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जाकर के पढ़ लिया करिए, काफ़ी लोग सही उत्तर देते हैं। अब देखिए केंद्र शासित प्रदेश जो आपका दमन और दीव था और दादर नगर हवेली था, उसको मिलाकर के एक ही केंद्र शासित प्रदेश कर दिया गया है और उसकी जो राजधानी है वो दमन कर दिया गया। ये भी आप लोग याद कर लीजिएगा, ठीक है। पहले दो केंद्र शासित प्रदेश थे, अभी इन दोनों को एक ही कर दिया गया है और उन दोनों की राजधानी क्या हो गई है? दमन हो गई है। अब बात करते हैं आंध्र प्रदेश ने अपनी तीन राजधानी की हैं। पहली बार ऐसा राज्य हुआ जिसने अपनी तीन राजधानियां की हैं। दो तो काफ़ी राज्यों की हैं, शीतकालीन होती है, कुछ ग्रीष्मकालीन होती है, लेकिन आंध्र प्रदेश की तीन राजधानी हो चुकी है। जैसे कि विशाखापत्तनम को एक कार्यकारी राजधानी बनाया गया है, ठीक है। इसके बाद अमरावती को विधायी राजधानी बनाया गया है और कुरनूल को न्यायिक राजधानी बनाया गया है, वहां पर हाई कोर्ट की स्थापना की गई है। तो आंध्र प्रदेश में तीन राजधानियां हो गई हैं। अभी आपको मालूम है कि उत्तरा उत्तराखंड ने भी अपनी एक ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाई है, उसका नाम क्या है? गैरसैंण है, ठीक है। इसको आप लोग याद कर लीजिएगा। उत्तराखंड की नई राजधानी है, ग्रीष्मकालीन राजधानी है। दो राजधानियां उत्तराखंड की भी हो गई हैं, देहरादून और गैरसैंण ये राजधानी हो गई है। तो कुछ राजधानियों से क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आने वाले हैं, आप लोग तैयार करिएगा और लद्दाख की केंद्र शासित प्रदेश की राजधानी बताने का प्रयास करिएगा। चौदह नंबर क्वेश्चन है, कोशिका में राइबोसोम की खोज किसने की थी? राइबोसोम सही ऑप्शन होगा जॉर्ज इमिल पैलाडे, ठीक है, इन्होंने की थी राइबोसोम की खोज। लेकिन किसमें की थी? ये जंतु कोशिका में की थी। इसकी खोज जो की थी जंतु कोशिका में की थी 1955 में। इसके पहले जो था राइबोसोम की खोज आपके ऑप्शन में रॉबिन्सन एंड ब्राउन भी लिख कर आ सकता है। तो रॉबिन्सन एंड ब्राउन ने पादप कोशिका में की थी उन्नीस तिरपन में। ठीक है, दोनों तरह से क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे, ऑप्शन में आपको कंफ्यूज नहीं होना है। जॉर्ज एमिल पैलाडे ने किसमें की थी? जंतु कोशिका में राइबोसोम की खोज की थी। और अगर पादप कोशिका की बात करेंगे तो रॉबिन्सन एंड ब्राउन, दोनों में से कोई भी एक आपके ऑप्शन में आ सकता है। अगर फोड़ करके पूछेगा पादप और जंतु को तो आपको अलग-अलग उत्तर देने होंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। कॉर्नर किक शब्द का प्रयोग किस खेल में होता है? कॉर्नर किक जो होता है वो फुटबॉल खेल से संबंधित एक शब्दावली है। उदार विनिमय दर प्रबंधन प्रणाली का विघटन कब हुआ था? देखिए, उदारीकरण की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे से हुई और मार्च उन्नीस सौ तिरानवे में उदार विनिमय दर प्रबंधन प्रणाली की शुरुआत की गई। सही ऑप्शन है दूसरा। देखिए सत्रह नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संसद का निचला सदन किसे कहा जाता है? अगर निचले सदन की बात करेंगे तो लोकसभा जो होता है निचला सदन होता है, लेकिन लोकसभा को प्रथम सदन भी कहा जाता है। निचला सदन है लेकिन प्रथम सदन है। उच्च सदन कौन सा है? वो राज्यसभा है। दोनों तरह से आपको तैयार करना है इसे। अठारह नंबर क्वेश्चन है, भगवान गोमतेश्वर की मूर्ति कहां पर स्थापित की गई है? सही ऑप्शन है श्रवणबेलगोला में स्थापित की गई है, कर्नाटक में पड़ता है। मैसूर के गंग वंश के मंत्री चामुंड के प्रोत्साहन में कर्नाटक में श्रवणबेलगोला में दसवीं शताब्दी के मध्य में विशाल बाहुबली की मूर्ति भी इसे कहते हैं और गोमतेश्वर की मूर्ति भी कहते हैं। श्रवणबेलगोला कर्नाटक में पड़ता है, वहां पर मूर्ति है, जैन धर्म से संबंधित है, याद रखिएगा आप लोग, महावीर स्वामी की मूर्ति है ये, तो इसे आप लोग याद करिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है उन्नीसवां number question, unbreakable an autobiography पुस्तक किसने लिखी थी? सही ऑप्शन है मैरी कॉम। मैरी कॉम की एक बायोग्राफी है, ऑटोबायोग्राफी अनब्रेकेबल, ठीक है, याद कर लीजिएगा। बीसवां नंबर क्वेश्चन है, राज्य विधानसभाओं के चुनाव का दायित्व किसके द्वारा होता है, यह किसका होता है? तो राज्य की जो विधानसभा के चुनाव स्थापित कराता है वो केंद्रीय चुनाव आयोग कराता है। कुछ लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि राज्य का राज्यपाल या फिर राज्य चुनाव आयोग तो नहीं कराता है, लेकिन ऐसा नहीं है। राज्य की विधानसभा के चुनाव की आप लोग घोषणा जानते होंगे कि मान लीजिए महाराष्ट्र का चुनाव होना है, तीन चार जगह का चुनाव होना है, तो केंद्रीय चुनाव आयोग ही कहता है कि इस महीने से चुनाव होंगे, तो केंद्रीय चुनाव आयोग ही इसका दायित्व संभालता है। अब बात करते हैं कि राज्य का चुनाव आयोग क्या-क्या करा सकता है। जो पंचायती चुनाव होते हैं, जैसे कि आपका ग्राम प्रधान का हो गया, क्षेत्र पंचायत का हो गया और शहरी पंचायत के जो चुनाव होते हैं, उनका दायित्व भार जो होता है वो राज्य चुनाव आयोग का कार्य होता है। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश की सीमा भारत से नहीं मिलती है?
सही ऑप्शन होगा थाईलैंड। देखिए भारत से किन किन देश की सीमाएं लगती हैं, आपके दिमाग में मैप होना चाहिए। आप लगातार इस प्रकार से घूमते घूमते पूरा नक्शा घूम लीजिए और बताइए कितने देश से सीमाएं लगती हैं। तो चलिए हम गिनाने का प्रयास करते हैं, पाकिस्तान से स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा हो गया पाकिस्तान, इसके बाद में अफगानिस्तान का भी नाम आता है क्योंकि अभी भी भारत जो है वो जम्मू कश्मीर का पूरा हिस्सा अपना मानता है, तो जम्मू कश्मीर से अफगानिस्तान की सीमा लगती है। अफगानिस्तान दूसरा हो गया, चीन जो हो गया तीसरा देश हो गया, नेपाल हो गया, भूटान हो गया, म्यांमार हो गया, बांग्लादेश हो गया। इनकी जो सीमा जो है भारत के साथ में जुड़ी हुई सीमा है, तो लगभग सात देशों के साथ भारत अपनी सीमा बनाता है। बाईस नंबर क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति लोकसभा के कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकते हैं? ये क्वेश्चन काफी बार आ चुका है। तो लोकसभा में दो को करते हैं, एंग्लो इंडियन दो को करते हैं, और राज्यसभा की बात करेंगे तो बारह सदस्यों को कला साहित्य खेल जगत के जो होते हैं वो बारह लोग करते हैं। टोटल चौदह लोग को मनोनीत करने का अधिकार जो है वो राष्ट्रपति के पास में, लोकसभा में दो, राज्यसभा में बारह। देखिए तेईस नंबर क्वेश्चन है, कलकत्ता क्रिकेट एवं फुटबॉल क्लब जिसे कहते हैं सीसी कलकत्ता क्रिकेट और एफसी कहते हैं फुटबॉल क्लब की स्थापना कब की गई थी? सही ऑप्शन होगा सत्रह सौ बानवे एडी। अब देखिए कुछ लोग का एडी नहीं मालूम होगा एडी क्या होता है और बीसी क्या होता है। एडी का फुल फॉर्म होता है एन्नो डोमिनी। एन्नो डोमिनी मतलब हिंदी में कहेंगे इसे तो ईस्वी, मतलब कि सत्रह सौ बानवे ईस्वी ही लिखा गया है। ईस्वी जो माना गया है वो ईसा मसीह का जन्मदिन माना गया है कि एक ईस्वी को ईसा मसीह का जन्मदिन हुआ था, इसलिए एन्नो डोमिनी का जो इंग्लिश में कहते हैं in the year of Lord, मतलब कि लॉर्ड के सत्रह सौ बानवे ईयर बाद कलकत्ता क्रिकेट एवं फुटबॉल क्लब की स्थापना हुई थी। अब बीसी को भी समझ लीजिए, बीसी का फुल फॉर्म जो होता है उसे कहते हैं before the birth of Jesus Christ, मतलब कि जीसस का जब जन्म हुआ था उससे पहले का समय, जिसे हम लोग हिंदी में ईसा पूर्व लिखते हैं। अब जैसे कहीं पर लिखा गया 622 बीसी, मतलब कि 622 ईसा पूर्व, ईसा मसीह के जन्म से 622 ईयर पहले, ठीक है। एडी का मतलब ईस्वी होता है और बीसी का मतलब होता है ईसा पूर्व। हिंदी से समझ लेंगे तो आपको आसानी से याद हो जाएगा। 24 नंबर क्वेश्चन है, भारत के खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण एफ एस एस ए आई का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? अगर इंग्लिश में बात करेंगे F S S I A I का फुल फॉर्म आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, उसका फुल फॉर्म होता है food safety and standard authority of India, ठीक है। ये जो आपका फूड होता है इसमें कितनी मिलावट हो रही है, जो देश विदेश से आयात और निर्यात हो रहा है, इसको पूरा चेकिंग करने का काम किसका होता है? F S S A I का होता है। जो भी मिलावट ना होने पाई, अच्छी गुणवत्ता का सामान आपके पास पहुंचे, इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में, ठीक है, याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कि 25 नंबर क्वेश्चन है, सूर्य और बृहस्पति ग्रह के बीच की दूरी कितनी है?
देखिए क्वेश्चन को थोड़ा सा ये टफ बना दिया है क्योंकि इसने बहुत ही पीछे का ग्रह पूछ लिया। अगर पृथ्वी तक पूछता तो आपको याद भी रहता, लेकिन बृहस्पति काफ़ी दूर हो जाता है, इसलिए आपको याद करना पड़ेगा। मैं आपको दो तीन जो हैं वो एग्जैक्ट तरीके से याद करा देता हूँ। देखिए सूर्य के सबसे नज़दीक कौन सा है? बुध है। तो बुध और सूर्य के बीच की दूरी है पाँच करोड़ किलोमीटर की। ठीक है, करोड़ में है दूरियाँ जितनी बता रहा हूँ, पाँच करोड़ किलोमीटर की दूरी है सूर्य और बुध के बीच में। इसके बाद आता है शुक्र। शुक्र की कितनी है? अगर अराउंड में बात करेंगे तो 10 करोड़ किलोमीटर है शुक्र के बीच की दूरी सूर्य से। पृथ्वी आता है तीसरे नंबर पर, पृथ्वी के बीच की दूरी है 15 करोड़ किलोमीटर। सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी है 15 करोड़ किलोमीटर। अब थोड़ा से बढ़ जाएगा, पाँच दस पंद्रह तो आपको याद हो गया। मंगल के बीच की दूरी है सूर्य से मंगल के बीच की दूरी 22 करोड़ किलोमीटर। इसके बाद आप डायरेक्ट बढ़ जाएगा क्योंकि आंतरिक ग्रह से आप बाह्य ग्रहों की ओर आप जा रहे हैं। तो आप देखिए बृहस्पति आता है पाँचवें नंबर पर और है सतहत्तर करोड़ किलोमीटर। ठीक है, सतहत्तर करोड़ किलोमीटर, एक मिलियन होता है दस लाख के बराबर होता है, और आप निकालेंगे तो सतहत्तर करोड़ पचासी लाख निकल के यहाँ पर से आएगा। तो ये थोड़ा सा टफ हो गया। शनि तो और दूर हो जाता है, 142 किलोमीटर जो होता है वो शनि और सूर्य के बीच की दूरी है। तो पाँच दस पंद्रह बाईस और ये सतहत्तर, इस प्रकार से आपको मैंने याद कराया है। कुछ भी आपके एग्जाम में पूछ लेता है बुध शुक्र पृथ्वी मंगल, तो आप लोग सही कर दीजिएगा वहां पर जाकर के। देखिए 26 नंबर क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन कहां पर हुआ था? पहला अधिवेशन कब हुआ था? अठारह सौ पचासी में पहला अधिवेशन हुआ था। इसकी अध्यक्षता ब्योमकेश चंद्र बनर्जी ने की थी और इसका अधिवेशन हुआ था बॉम्बे में। पहले इसे पुणे में किया जाना था, याद रखिएगा, पहले इसे पुणे में किया जाना था, लेकिन पुणे में अकाल पड़ गया था, इसलिए जो अधिवेशन है आपका वो बॉम्बे में किया गया। ठीक, देखिए 27 नंबर क्वेश्चन है, पद्मपाणि बोधिसत्व के चित्र कहाँ पर पाए गए हैं? देखिए पद्मपाणि बोधिसत्व आया है ना, यहाँ पर बुद्ध जी की चर्चा होगी। बुद्ध जी का जो चित्र है कमल का फूल लिए, वो पद्मपाणि बोधिसत्व के चित्र जो हैं वो अजंता के गुफाओं में इस प्रकार से मिलते हैं। ये किस चीज़ के प्रतीक हैं? ये उनकी उदारता और करुणा के प्रतीक हैं। देखिए 28 नंबर क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी क्रिकेट मैचों में शतक बनाने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर का आपको नाम बताना है। सही ऑप्शन है हरमनप्रीत कौर। 2019 में इक्यावन गेंदों पर 103 रन बनाए थे और पहली महिला बनी थी जिन्होंने टी ट्वेंटी में शतक लगाया था। तो क्या नाम है? हरमनप्रीत कौर। उनतीस नंबर क्वेश्चन है, तेरहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे?
तेरहवां वित्त आयोग कब बना था? 2007 में बना था। 2010 से 15 तक उन्होंने कार्य किया। अभी चल रहा है इस समय पंद्रहवां वित्त आयोग। 2017 में बना है, कार्यकाल है 2020 से लेकर के 25 तक। तो तेरहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर विजय एल केलकर थे। ठीक है, केलकर जी का नाम याद रखिएगा, तेरहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष थे। आपसे बार बार पूछा जा सकता है। तीसवां नंबर क्वेश्चन है, आपदा प्रबंधन विधेयक अधिनियम कब पारित हुआ था? अगर देश में आपदा आती है, जैसे इस समय कोरोना वायरस चल रहा है, ये भी एक प्रकार की आपदा है, तो उसके लिए अधिनियम जो बनाया गया था 2005 में बनाया गया था। इसके खिलाफ जो है कानून का जो पालन नहीं करेगा उसे दंड भी दिया जा सकता है। आपदा प्रबंधन विधेयक के अंदर जो भी दंड निर्धारित किया जाएगा, तो यह अधिनियम पारित किया गया था 2005 में। देखिए इकतीस नंबर क्वेश्चन है, लोकसभा का पहला आम चुनाव कब हुआ था? देखिए अगर बात करेंगे उन्नीस सौ सैंतालीस को हमारा देश आज़ाद हो गया था। उस समय क्या हुआ, पंडित जवाहरलाल नेहरू को प्रधानमंत्री के तौर पर चुन लिया गया था। लेकिन आम चुनाव की बात करेंगे जिसमें वोट डाल करके आप अपना प्रधानमंत्री चुनते हैं, उस तरह का चुनाव जो हुआ वो उन्नीस सौ इक्यावन और बावन में पहला आम चुनाव हुआ था, जिसमें पंडित जवाहरलाल नेहरू को प्रधानमंत्री के तौर पर आम जनता ने भी चुना। तो ये कब हुए थे? उन्नीस सौ इक्यावन और बावन में हुए थे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोरक्को की राजधानी क्या है? मोरक्को किस देश में पड़ता है? सबसे पहले आपको ये मालूम होना चाहिए। मोरक्को पड़ता है अफ्रीका में। मोरक्को से याद आ रहा है कि स्पेन और मोरक्को के मध्य में एक संधि हुई है, उसका नाम आप लोग बताइए। स्पेन और मोरक्को, स्पेन पड़ता है यूरोप में और मोरक्को पड़ता है अफ्रीका में। तो इन दो महाद्वीपों को अलग करने वाली संधि है, उसे कहते हैं जिब्राल्टर की संधि। ठीक है, याद रहेगी आप लोग को। स्पेन और मोरक्को के बीच में मोरक्को की राजधानी है राबात, मोरक्को पड़ता है अफ्रीका में। देखिए इसे जल डमरू मध्य भी कहा जाता है। अब इसे देखिए जल डमरू मध्य भी क्यों कहा जाता है? जैसे देखिए भारत इस प्रकार से नीचे की संरचना दक्षिण वाली है, ये भारत का दक्षिण का क्षेत्र है, और यहाँ पर श्रीलंका है, यहाँ पर पाक जल डमरू मध्य है। तो यहाँ पर देखिए जल संधि होती है जो डमरू के आकार की बनती है। इस प्रकार से ये डमरू हो गया, इस प्रकार से ये, तो जो बीच का जो सकरा भाग होता है वो डमरू के आकार का बन जाता है, इसलिए इसे कहते हैं जल डमरू मध्य भी कह देते हैं। तो ठीक है, मोरक्को से आपको याद रहेगा, स्पेन और मोरक्को के मध्य में जिब्राल्टर की संधि है जो यूरोप और अफ्रीका को अलग करती है। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भारत के किस राज्य की विधानसभा सीटों की संख्या सर्वाधिक है? विधानसभा सीटों की बात करेंगे तो यूपी का पहला स्थान आता है, 403 सीटें हैं विधानसभाओं की। दूसरे नंबर पे कौन आता है? दूसरे नंबर पे आता है पश्चिम बंगाल, दो सीटें हैं पश्चिम बंगाल की। तीसरे नंबर पर आता है महाराष्ट्र, 288 सीटें हैं महाराष्ट्र की। चौथे नंबर पर आता है बिहार, 243 सीटें हैं बिहार की। इसे भी आप लोग याद करिएगा। कि चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, एका आंदोलन के नेता कौन थे? एका आंदोलन का मतलब है एकता का आंदोलन, और ये कहां पर हुआ था? यूपी के हरदोई जिले में हुआ था। 1921 में उसी समय असहयोग आंदोलन चल रहा था और ये किसान विद्रोह उसी समय हुआ था, लगान के खिलाफ था। और इस समय वहां के नेता कौन थे? मदारी पासी वहां के नेता थे। एका आंदोलन आप लोग याद रखिएगा, यूपी के हरदोई जिले में हुआ था, काफी फेमस आंदोलन है ये। पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, मृदा का मृत कार्बनिक घटक कहलाता है, तो ये कहलाता है ह्यूमरस। ह्यूमरस मतलब खाद मिट्टी बन जाता है, मृदा का मृत कार्बनिक घटक जो है वो ह्यूमरस कहलाता है। दूसरा ऑप्शन सही है। पद्मा नदी किस देश में बहती है? छत्तीस नंबर क्वेश्चन है, पद्मा जो है ये बांग्लादेश में बहती है। देखिए गंगा जो है जब बांग्लादेश में प्रवेश करती है तो गंगा का नाम चेंज होकर के पद्मा हो जाता है। अलग अलग देशों में नदियों के नाम अलग अलग होते हैं। जैसे कि ब्रह्मपुत्र नदी की बात करेंगे तो ब्रह्मपुत्र नदी के भी अलग अलग नाम हैं। जैसे कि तिब्बत में उसे कहते हैं सांगपो नदी कहते हैं। तिब्बत से जब अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करती है तो उसे दिहांग नदी कहते हैं। ठीक है, तो सांगपो से दिहांग हो गई, और जब असम में पहुंचती है तब उसे कहते हैं ब्रह्मपुत्र नदी। और ब्रह्मपुत्र नदी जब जाती है बांग्लादेश में तो जमुना नाम हो जाता है। और इधर से आई पद्मा, जो गंगा नदी है पद्मा आ गई, और जमुना ब्रह्मपुत्र नदी जब जहां पर मिलती हैं तो उन दोनों की एक संयुक्त धारा आगे की ओर बढ़ती है जिसका नाम भी पद्मा ही होता है। फिर पद्मा में एक मेघना नदी आती है, वो मिल जाती है, तो पद्मा और मेघना की जो संयुक्त धारा होती है वो मेघना जलधारा कहलाती है। और लास्ट में जो गंगा नदी है वो मेघना के नाम से बंगाल की खाड़ी में जाकर के गिरती है। तो ठीक है, याद रहेगा आप लोग को। तिब्बत में कहते हैं ब्रह्मपुत्र नदी को सांगपो, अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करती है तो दिहांग, असम में कहते हैं ब्रह्मपुत्र, और जब बांग्लादेश में जाती है तो जमुना कहते हैं, यमुना नहीं कहते हैं, जमुना कहते हैं। ठीक है, याद रखिएगा। जब पद्मा और जमुना का मिलन होता है तो उसकी जो संयुक्त धारा होती है वो पद्मा कहलाती है, और मेघना जब पद्मा में आके मिलती है तो उसकी जलधारा जो होती है वो मेघना कहलाती है। तो मेघना के नाम से अंत में गिरती है जाकर के बंगाल की खाड़ी में। सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, एसआई पद्धति में दस की पावर माइनस इक्कीस का नाम क्या है? इसे कहते हैं जेप्टो कहते हैं। जेप्टो होता है दस की पावर माइनस इक्कीस। एक्सा जो होता है उसे कहते हैं दस की पावर अठारह प्लस में होता है। एक्सा होता है दस की पावर अठारह। जीटा, ये जीटा लिखा है ना, ये होता है दस की पावर इक्कीस प्लस में होता है। दस की पावर प्लस में इक्कीस होता है जीटा, और दस की पावर माइनस इक्कीस जो होता है जेप्टा कहलाता है। और फेमटो जो होता है इसे कहते हैं दस की पावर माइनस पंद्रह। दस की पावर माइनस पंद्रह जो होता है वो फेमटो कहलाता है। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, जीवन स्मृति पुस्तक किसने लिखी है?
तो ये तो पुस्तक है, आपको याद ही करनी पड़ेगी। रविन्द्रनाथ टैगोर ने जीवन स्मृति नामक पुस्तक लिखी है। देखिए उनतालीस नंबर क्वेश्चन है, प्रकाश तरंग का सिद्धांत किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था? देखिए प्रकाश जो है वो तरंग के रूप में भी चलता है और कण के रूप में भी चलता है। तो तरंग के सिद्धांत के तौर पर किसने ये प्रस्ताव किया था कि तरंग के रूप में प्रकाश चलता है? तो क्रिस्टियान हाइजेंस, ठीक है, ये हाइजेंस है, हाइजेंस आप लोग याद रखिएगा, प्रकाश तरंग का सिद्धांत हाइजेंस ने दिया था। देखिए 40 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा खिलाड़ी फुटबॉल से संबंधित नहीं है? देखिए पेले एक महान फुटबॉलर थे, मेसी भी है, नेमार भी हैं, क्रिस्टियानो रोनाल्डो भी हैं, माइकल सुमार्कर, ये माइकल सुमार्कर का नाम आता है, रेसिंग ड्राइवर में आता है, जर्मनी के पूर्व ड्राइवर थे रेसिंग कार के, ठीक है, माइकल सुमार्कर का नाम जो है फुटबॉल क्षेत्र से नहीं है। देखिए इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो ये पाँच वर्ष का होता है, सभी को मालूम है। अगर महाभियोग द्वारा इसे हटाया ना गया तो ये पाँच वर्ष तक अपने कार्यकाल को पूरा करेगा। और भारत का राष्ट्रपति चाहे तो कितने भी बार राष्ट्रपति का चुनाव लड़ सकता है। अमेरिका की तरह नहीं है कि दो ही बार, दो बार अगर आप राष्ट्रपति बन गए चार चार वर्षों के लिए तो फिर आप चुनाव नहीं लड़ सकते हैं, ठीक है। तो ऐसा कोई भारत में प्रतिबंध नहीं है, आप कितने भी बार राष्ट्रपति बन सकते हैं। देखिए बयालीस नंबर क्वेश्चन है, भारत के सांस्कृतिक इतिहास में उत्तर के नागरों और दक्षिण के द्राविड़ों का संबंध किससे है? अगर बात करेंगे उत्तर के जो मंदिर बने वो नागरों शैली से बने और दक्षिण के जो मंदिर बने वो द्राविड़ीय शैली से बने, तो संबंध है मंदिरों से। देखिए तैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, 1946 में बनी अंतरिम कैबिनेट की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? अगर अंतिम कैबिनेट की बात करेंगे तो जवाहरलाल नेहरू को कार्यकारी अध्यक्ष की भूमिका सौंपी गई थी। 1946 से लेकर के उन्नीस सौ सैंतालीस तक जब तक भारत आज़ाद नहीं हो गया, उसके पहले जो कैबिनेट बनी उसकी जो अध्यक्षता है वो जवाहरलाल नेहरू को दी गई। गृह मंत्री के तौर पर वल्लभ भाई पटेल बने, रक्षा मंत्री बने बलदेव सिंह आसफ अली बने थे रेलवे मंत्री, और खाद्य और कृषि मंत्री बने थे राजेंद्र प्रसाद, जगजीवन राम बने थे श्रम मंत्री। ये अंतरिम कैबिनेट थी जो 1946 से लेकर के सैंतालीस तक कार्यरत थी। चौवालीस नंबर क्वेश्चन है, भारत के संघ शासित प्रदेश किसके द्वारा शासित होते हैं? जो संघ शासित प्रदेश हैं, जैसे आपका दिल्ली हो गया, पुडुचेरी हो गया, चंडीगढ़ हो गया, जो भी आपके संघ शासित प्रदेश हैं वो राष्ट्रपति द्वारा संचालित होते हैं, इसलिए वहाँ पर राज्यपाल नहीं होता है। वहाँ पर क्या होते हैं, उपराज्यपाल होते हैं। देखिए पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, नील की खेती की दो प्रमुख पद्धतियां कौन सी थी? एक तो देखिए निज हो गई, दूसरी जो पद्धति वो रैयत थी। निज और रैयत ये दोनों जो पद्धतियां थी वो नील की खेती के लिए फेमस थी।
छियालीस नंबर क्वेश्चन है, सी आर आर का पूर्ण रूप क्या होता है? सी आर आर को कहते हैं कैश रिजर्व रेशियो, ठीक है, नगद आरक्षित अनुपात भी इसे कहते हैं। किसी वाणिज्यिक बैंक में कुल जमा राशि का वह भाग या वह प्रतिशत जो आरबीआई के पास या फिर रिजर्व बैंक के पास अनिवार्य रूप से जमा करना होता है, उसे कहते हैं कैश रिजर्व रेशियो। लगभग चार परसेंट जो होता है अपना रुपया वो आरबीआई या फिर आप रिजर्व बैंक के पास किसी भी बैंक को जमा करना होता है, जितना भी उसके पास जमा राशि है, ठीक है, कैश रिजर्व रेशियो सीआरआर का फुल फॉर्म है। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? देखिए, अगर बात करेंगे राष्ट्रपति की तो राष्ट्रपति के लिए न्यूनतम आयु होनी चाहिए पैंतीस वर्ष। उसके बाद नीचे की ओर आएंगे आप राज्यसभा, राज्यसभा के लिए तीस वर्ष होनी चाहिए। और राष्ट्रपति भी राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, इसलिए उपराष्ट्रपति को भी तीस वर्ष आयु निर्धारित की गई है। लोकसभा के लिए पच्चीस वर्ष, इसलिए प्रधानमंत्री के लिए भी पच्चीस वर्ष की आयु निर्धारित की गई है। ग्राम प्रधान के लिए इक्कीस वर्ष की गई है और वोट डालने के लिए अठारह साल की गई है। सब कुछ आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट की ओर चलते हैं, अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है, सामान्य तौर पर पत्तियों से खनिज पदार्थों को पौधों के अन्य भागों में कौन ले जाता है? अगर खनिज पदार्थों की बात करेंगे तो फ्लोएम जो होता है, पत्तियां जो खाना बनाती हैं उसे अन्य पदार्थों तक ये फ्लोएम का काम होता है पहुंचाने का, ठीक है, फ्लोएम करता है। और जाइलम क्या करता है, जल को ले जाता है, सभी जगह जड़ों के माध्यम से जल को ले जाता है। और फ्लोएम जो होता है वो पत्तियों के माध्यम से जो पत्तियां खाना बनाती खनिज पदार्थों को अन्य पौधों के भाग तक ले जाता है। उनचास नंबर क्वेश्चन है, गडकरी विद्रोह निम्नलिखित में से किस स्थान पर हुआ था? अगर गडकरी विद्रोह की बात करेंगे तो महाराष्ट्र के कोल्हापुर में हुआ था। ये गडकरी जो फेमस थे वह सैनिकों के रूप में फेमस थे, तो सैनिकों की छटनी की जाने लगी। अंग्रेजों ने सैनिकों की छटनी की तो गडकरी समूह नाराज हो गया और उसने विद्रोह कर दिया। तो कोल्हापुर महाराष्ट्र में ये विद्रोह हुआ था, गडकरी विद्रोह, ठीक है। पचास नंबर क्वेश्चन है, आज का लास्ट नंबर क्वेश्चन होगा, जापान की खाई मतलब ट्रेंच किस महासागर में स्थित है? अब आप सभी को मालूम है जापान कहां पर पड़ता है, पूर्व के हिस्से में पड़ता है। और पूर्व में क्या है आपका प्रशांत महासागर है, तो प्रशांत महासागर में ही जापान की खाई पाई जाती है। ये हमारे 50 महत्वपूर्ण जीके के पिछले साल के RPF SI के क्वेश्चन थे, जिनका लेवल और क्वेश्चन काफ़ी अच्छे रखे गए थे। इन सभी प्रश्नों को आपको तैयार करना है। इस लक्ष्य के साथ मैं आपको ये प्रश्न करा रहा हूँ कि इनको आपको तैयार करना है। मैंने आपसे दो तीन प्रश्न वीडियो के बीच में पूछे हैं, उसका आप लोग जवाब देने का प्रयास करिएगा। मैंने एक प्रश्न आपसे पूछा है कि कनारी की जो जलधारा है वह कैसी जलधारा है, इसका आप लोग जवाब देने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। और एक प्रश्न मैंने आपसे बीच में पूछा था, अगर आपको याद हो तो उसके बारे में आप लोग बताने का प्रयास कीजिएगा। आपको वीडियो कैसा लगा इस बारे में आप लोग कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं। अगर आपको अच्छा लगा हो तो आपके लिए लगातार हम सीरीज को कंटिन्यू रखेंगे। अगर आपको अच्छा लग रहा हो तो इसको लाइक अवश्य कीजिएगा। जितने लोग चैनल पर नए हो उसको आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को। अगर आपको आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन नहीं मिल पा रही है तो आप लोग यहाँ पर बेल आइकन दिख रहा होगा सब्सक्राइब के बगल में, आप सब्सक्राइब करेंगे तो बगल में बेल आइकन दिखेगा, उसे दबा देंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा कि शाम को चार बजे वीडियो अपलोड हो गया है। इस वीडियो को हम डायरेक्ट आपके लिए अपलोड कर देते हैं क्योंकि इसमें आंसर लगे हुए हैं। इस समय लॉकडाउन चल रहा है, आपको घर में रहना है, सुरक्षा का ध्यान रखना है और अपनी तैयारी को एक बेहतर और धारदार दिशा देनी है। तो लगातार पिछले साल के पेपरों को लगाते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।